बिहार में स्वास्त स्विधाओं को डिजिटलाइज करने को लेकर मुख्यमंत्री नितेश कुमार ने भव्यकारिक्रम का श्रुबारा में 11 अक्टूबर को किया इसके बाद पूरे बिहार में भव्य कारिक्रम के तहत मुख्यों देश्चित स्वास्त सुविधाओं को एकत्रित करते हुए डिजिटलाइस करना है इसी को लेकर महराज गंज में विशाल कारिक्रम का एजिन किया गया प्रसिक्षन शिवर में सिवान वो गोपाल गंज के स्वास्त विभात के करमचारी को प्रसिक्षन दिया जा रहा है प्रेस्टिक्षन شिवर में ट्रेनर के रूप में समिट ओर्डि कोषव आप दिली की रूप में और सुविद करना है जिससे गैन कीजा रही है पूरे गोपाल गंज और पूरा सिवान के लोगों का जो यूजर से उनके प्रस्टिक्शन दिये जाएंगे पर जास्तिवी से मानकी लाब क्या मिलेगा आम जनता को मरीज को भव्य जो अप्लिकेशन है यह तीनों लोगों के लिए लाबदायक है सबसे पहले अगर हम लेले जो हमारे स्वास्ति विभाग के लोग है जो कर्मचारी हैं उनके काम आसान हो जाएंगे यहां पर कई प्रकार के एप्स हॉलेड़ी चल रहे हैं लगबग 36-37 एप्स रणिंग में हैं उनसे सारों को अपरेट करना सबके लिए बहुत मुश्किल होते जा रहा है जिनों प्रकी दिर उन सबको एकेगरित करकर के एक ही ही अप्लिकेशन के द्वारा टोटल वर्क को डिजिटलाइज करने का अथक प्रयास है और जहां तक हमारे कॉमन पिपल का बात है कॉमन पिपल का टोटल पेशन्ट है हिस्ट्री रिकॉर्ट जो है अब हमारे डिजिटली स्टोर्ड रहेगा अब उनको अपना कागज ले करके फिर से जाने की जरूरत नहीं अगर उन्होंने एक बार अपना चेकप करा लिया तो उनका वो चेकप हिस्ट्री टोटल हमारे पास हमेशा रहेगा तो अगले बार वो अगर केवल अपना रिफरेंसेस दे सकते हैं नमबर तो उनके सारे रिकॉर्ड को देखा जा सकते है तो तो लिक होने का डर हमेशा बना रहेगा अचा है साइबर कराम के दोरा नहीं इसके लिए आपका एमस दिलियम्स का हुआ था देखिए मैं ये नहीं बोलता हूँ लेकिन इसकी जो सिक्यूरिटी जिटिली जो भी सिक्यूरिटी कॉंसिल्स हैं उनके चेक्स के बाद ही इसको लागू किया गया है